Hello friends, welcome to Soumens Tech. दोस्तों, एक लेटेस्ट कंप्यूटर वायरस का अपडेट आपको देना था। ये बहुत ही डेंजरस कंप्यूटर वायरस है। असल में ये वायरस नहीं है, ये एक रैंसमवेयर है। रैंसमवेयर किसे कहते हैं? ये लोग आपके कंप्यूटर में कुछ भी गलत सलत कर देंगे और उसके बाद आपसे पैसा मांगेंगे। और ये चीज़ 20 मई 2021 से चालू हुआ है। ज़्यादा बहुत सारे कंप्यूटर में ये अटैक हो रहा है। अगर आपके कंप्यूटर में एंटीवायरस नहीं है तो आपके कंप्यूटर में इसका अटैक 100% हो सकता है। अगर आप पायरेटेड सॉफ्टवेयर अपने कंप्यूटर में यूज़ करते हो तो वहाँ से ये अटैक आपके वहाँ जोर शोर से हो सकता है। तो ये याद रखिएगा, अभी 10 से 15 दिन तक कोई भी पायरेटेड सॉफ्टवेयर आप डाउनलोड मत कीजिए। कोई भी ऐसा अननोन सोर्स हो वहाँ से आप अपने कंप्यूटर में कोई भी अननोन सोर्स का सॉफ्टवेयर डाउनलोड मत कीजिए। तो ये जो रैंसमवेयर आ रहा है ये .nusm बोल के सारे फाइल में क्रिएट कर दे रहा है, यानी आपके कंप्यूटर में जितने भी फाइल्स है उसको ये .nusm में कन्वर्ट कर देता है। कुछ भी नहीं, ये अपना छाप छोड़ देता है और आपके फाइल में कुछ कोडिंग चेंज कर दे रहा है। ये फाइल का जो पहला कोडिंग है उसको चेंज कर दे रहा है। इससे क्या होगा, आपका फाइल नहीं खुलेगा। आप अगर एक्सटेंशन में जाके .nusm को छुड़ा भी देते हो, यानी उसको डिलीट कर देते हो और उसके बाद अपना पुराना फाइल एक्सटेंशन रखते हो, फिर भी आपका फाइल चालू नहीं होगा, क्योंकि उसने जिस फाइल को छुआ है उसमें .nusm के साथ वो जो पहला कोडिंग रहता है वो कोडिंग को भी चेंज कर दे रहा है। अभी एक टेक्स्ट फाइल छोड़ के जा रहा है जहां ये लिखा रहता है अगर आपको आपके फाइल रिकवर करना है तो उसको उसके मेल में आप $990 दे दो। अगर आप 72 आवर्स के अंदर उसको पैसा देते हो तो आपको 50% डिस्काउंट मिलेगा, ऐसा कुछ। लेकिन हमें इसके सामने पैसा नहीं देना है तो ये और बढ़ जाएगा। और एक बात मैं आपको बता देता हूं, अगर आप इसको पैसा देते हो तो ये आपको एक कोडिंग देगा जिसके वजह से आपका फाइल खुल जाएगा, लेकिन ये आप समझ लो कि आपके कंप्यूटर में वो बैठा ही रहेगा, बाद में वो आपको फिर से ब्लैकमेल कर सकता है। ये अटैक बहुत जोर शोर से हो रहा है। अभी आपको क्या करना है, अभी आपको किसी भी एंटीवायरस को अपने कंप्यूटर में डाउनलोड कर लेना है। अगर आपको अभी कोई एंटीवायरस हाथ में नहीं मिल रहा है तो आप कैस्परस्काई का जो इंटरनेट सिक्योरिटी है वो डाउनलोड कर सकते हो, वो फ्री में आपको मिल जाएगा एक महीने के लिए। देखिए, कोई भी ऐसा वायरस या रैंसमवेयर या मेलवेयर हो या ट्रोजन हो, वो कुछ दिनों तक ही टिका रहेगा, उसके बाद उसको दूसरे एंटीवायरस सॉफ्टवेयर वगैरह ठीक से पकड़ लेगा और वो भी डीएक्टिवेटेड हो जाएगा। लेकिन अभी वो इतना ज़्यादा ज़ोर शोर पकड़ रहा है तो अभी आपको थोड़ा सावधानी बरतना है। दोस्तों, मेरा जो खुद का लैपटॉप है वो 2 दिन के अंदर इस हादसे का शिकार हो गया है। मैंने जब देखा तो बहुत सारे लोगों का एक ही हाल हुआ है। ठीक 20 तारीख से ये होना शुरू हुआ है। अब इससे आप कैसे बचोगे, क्या करना है, मैं आपको बताता हूँ। देखिए, एक एंटीवायरस इसके लिए मिल रहा है, सारे जगह पे इसका रिकमेंडेशन है, वो है स्पाई हंटर 5। और स्पाई हंटर 5 से मैंने स्कैन करके देखा है कि जितने भी वायरस फाइल है उसको ये ढूंढ ले रहा है। इसका मतलब ये है कि ये जो स्पाई हंटर 5 है इसके साथ भी इसका कुछ पैक्टअप है। ये क्या कर रहा है, ढूंढने के बाद बोल रहा है कि अभी मुझे परचेज़ करो, तो ये गलत चीज़ है। अगर आपको उसको परचेज़ ही करना है तो उसको पहले बोलना चाहिए था, और कितना प्राइस में इसको परचेज़ करना है वो भी रजिस्ट्रेशन से पहले वो नहीं बता रहा है। और इससे आप वायरस रिमूव करने के बाद भी आपको डेटा रिकवरी सॉफ्टवेयर को चलाना पड़ेगा। तो आप कौन सा करोगे वो आपके ऊपर है। अगर मैनुअली आप वायरस को डिलीट करने जाओगे तो बहुत सारे फाइल इसने क्रिएट किया है, वो करना लगभग नामुमकिन है। जब भी ये इंस्टॉल हो रहा है उसके बाद जितने भी कंप्यूटर में फाइल्स है उसको पूरा चेंज कर दे रहा है और कंप्यूटर भी बहुत हीट हो जाता है। ये इतना जल्दी से काम करता है, जो भी फाइल आप नया डाउनलोड करके उसको भी ये चेंज कर दे रहा है, तो इससे कंप्यूटर का भी बहुत प्रॉब्लम आ जा रहा है। तो आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को डायरेक्ट अपने कंप्यूटर को एकदम रीसेट, अगर आपके पास बूट डिस्क नहीं है, अगर आपके पास डेटा रिकवरी डिस्क जो जब आप लैपटॉप या कंप्यूटर विंडोज़ लोड किए थे या ख़रीदे थे तब अगर आपने रिकवरी ड्राइव नहीं बनाए हो तो आपको क्या करना है, इसको रीसेट कर देना है। तो डायरेक्ट इसको बूट करो और बूट करने के बाद किसी में F8 किसी में F12 मारने के बाद वहाँ बूटिंग ऑप्शन आएगा, वहाँ से आप इसको पूरा क्लीन कर दो, या तो आप सिस्टम में जाओ वहाँ से इसको रीसेट कर दो। कुछ भी करके इसमें जितना फाइल है उसको आपको डिलीट करना है। और अगर आपको फाइल रिकवर करना है तो मैनुअली या किसी एंटीवायरस सॉफ्टवेयर का आपको सहायता लेना पड़ेगा। एक बात मैं बता देता हूं कि ये अभी नया आया है, अभी कोई भी एंटीवायरस इसको ठीक से पकड़ नहीं पा रहा है, थोड़ा एक दो फाइल पकड़ रहा है, लेकिन इसके अंदर जितने भी फाइल है उसको वो ढूंढ नहीं पा रहा है। मैं आपको दिखा देता हूँ कि मेरे जो कंप्यूटर है उसमें इसने क्या किया है। तो दोस्तों मेरा तो आसूस का टफ गेमिंग है। तो पहले हम क्या करेंगे, जो USB drive है उसको हम लोग USB में एंटर करेंगे और उसके बाद एस्केप की को प्रेस करके पावर की को ऑन कर देंगे और एस्केप की को होल्ड करके रखेंगे बूट मेनू में एंटर करने के लिए। तो बूट मेनू आ गया है। यहाँ से हमें UEFI जो है उसमें एंटर करना है। ये सोनी स्टोरेज मीडिया मेरा दिखा रहा है, तो हम लोग इसमें एंटर करते हैं और ये बूट मेनू में एंटर हो जाएगा। ये अभी ड्राइव को रीड कर रहा है, थोड़ा टाइम लग रहा है। अब देखिए ये अपना पहला स्क्रीन पे आ गया है। यहाँ हमें लैंग्वेज चूज़ करना है। लैंग्वेज चूज़ करने के बाद हम लोगों को कीबोर्ड चूज़ करना है। कीबोर्ड चूज़ करने के बाद हम लोग आएंगे सिस्टम सिलेक्शन में, तो ये हम लोग रिकवरी फ्रॉम अ ड्राइव इसको चूज़ करेंगे, ठीक है। और इसके बाद हमें जो अच्छा ऑप्शन है उसको चूज़ करना है, जस्ट रिमूव my files और फुल्ली क्लीन the drive. हमें फुल्ली क्लीन the drive करना है। ये एकदम हमारे पीसी को नए कंडीशन में लेके चला जाएगा।
ठीक है, ये हम फुल्ली क्लीन the drive कर दिए, तो ये रिकवर फ्रॉम ड्राइव हो जाएगा। अभी जैसे हम लोग को अपना लैपटॉप मिला था ठीक वैसे ही हो जाएगा। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, ये रिकवर में क्लिक कर देंगे। तो पीसी अपने आप बूट होना शुरू हो गया है और ये अपने आप इसको पूरा सेट करना शुरू करेगा। तो देखिए यहाँ दिखा रहा है रिकवरिंग this PC 1%। अभी आपको प्लग में ऑन करके रखना है क्योंकि बैटरी में इतना देर तो नहीं चलेगा। तो दोस्तों इसमें बहुत टाइम लगेगा, हम यहाँ से वीडियो को स्किप करेंगे। और
तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आपके मन में कोई भी सवाल हो, आप खुद प्रॉब्लम में फंसे हुए हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए, मैं आपके सवालों का जवाब देने का कोशिश ज़रूर करूंगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। मिलते हैं ऐसे ही किसी नए वीडियो के साथ।